डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बने रहे। ये वीडियो वृषभ यानी कि टॉरस के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे मंगल के पुनः मार्गी होने के बारे में। मंगल यानी कि मार्स नवंबर 2022 में वक्री हो गए थे, फिर पतित भी हो गए थे, यानी कि मिथुन में चले गए थे, फिर वापस वक्री होते हुए वृषभ में गिर गए थे और तब से वक्री ही चल रहे हैं। सरल भाषा में ग्रह जब नॉर्मल पोजीशन में चलता है, नॉर्मल स्पीड से चलता है, आगे की तरफ बढ़ता है तो उसको कहते हैं मार्गी। लेकिन जब वो पिछली तरफ चलना शुरू कर देता है उसको वक्री कहते हैं, रेट्रोग्रेड कहते हैं। तो आ, मंगल वक्री चल रहे थे और आपके लिए क्योंकि आपके लग्न में ही बैठे थे तो प्रभाव कुछ ज़्यादा ही दे रहे होंगे, अच्छे बुरे दोनों। तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे, अब जब मंगल पुनः मार्गी हो जाएंगे तो आपके जीवन में क्या-क्या प्रभाव लाएंगे, क्या-क्या बदलाव लाएंगे। मंगल की तीन दृष्टियां होती है, कई चीज़ों के कारकत्व होते हैं, दो भावों के स्वामी होते हैं मंगल आपकी कुंडली में, तो उनकी स्थिति में बदलाव बहुत चीज़ों में बदलाव लाता है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीज़ों के बारे में बात करूंगा और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। कहाँ से देखिए राशिफल, जैसा मैं हर बार कहता हूँ, अगर आपको अपना लग्न पता है लग्न से देखिए, इनकेस लग्न नहीं पता तो राशि से ऑब्जर्व कीजिए। राशिफल केवल गोचर पे आधारित होता है, लग्न और राशि से अलग-अलग नहीं बताए जाते। वो आपके ऊपर है, आपको कहाँ से बेटर रिजल्ट मिलते हैं। मेरे हिसाब से लग्न से देखेंगे तो अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का। तो पॉजिटिव से शुरुआत करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि अब मंगल जब वक्री चल रहे थे तो क्या-क्या प्रभाव आया होगा आपके जीवन में। अब आपके लग्न में ही बैठे थे वृषभ राशि में, तो सबसे पहले तो गुस्सा बहुत आ रहा होगा क्योंकि वक्र अवस्था में थे मंगल। मंगल का प्रभाव होता है जब लग्न पर, चंद्रमा पर, तो गुस्सा व्यक्ति में ज़्यादा होता ही है। अब आपके लग्न पर वक्र मंगल का प्रभाव होता है, यानी कि ऐसी सिचुएशन में गुस्सा आपको आता होगा जहाँ पे लोग आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते होंगे। स्थिर स्वभाव के लोग होते हैं वृषभ लग्न वृषभ राशि के, लेकिन अब जब वक्री मंगल बैठे थे तो गलत जगह पर गलत चीज़ें बोल देते होंगे, गुस्से से बोल देते होंगे, उत्तेजित होकर बोल देते होंगे और ये सब कुछ नकारात्मक प्रभाव दे रहा होगा। क्योंकि वक्री मंगल है तो सेहत थोड़ी ख़राब रह रही होगी, क्योंकि वक्री ग्रह सेहत के लिए अच्छे नहीं होते और जब लग्न में बैठते हैं तो और भी नकारात्मक प्रभाव देते हैं। इसके साथ ही मंगल बारहवें घर के भी स्वामी है, साफ बता रहा है कि सेहत थोड़ी ऊपर नीचे चल रही होगी पिछले दो महीने से।
क्योंकि मंगल लग्न में बैठे हैं तो मंगल दोष बना रहे थे, वक्री भी थे तो प्रभाव और बढ़ गया। और न केवल मंगल दोष बना रहे थे, सप्तम को भी देख रहे थे जो मैरिज का स्थान है, मैरिड लाइफ का स्थान है, तो मैरिड लाइफ में भी प्रॉब्लम आ रही होगी। हाँ, ये हो सकता है कुछ लोगों के अचानक से विवाह के योग बन गए हों और जल्दबाजी में शादी भी शायद हो गई हो, लेकिन जो लोग ऑलरेडी मैरिड थे उनके लिए प्रॉब्लम्स आ रही होंगी। क्योंकि चौथा स्थान पर दृष्टि थी तो कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी से जुड़ा भी कुछ प्रॉब्लम आ रहा होगा, घर में भी थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहता होगा, और जो लोग बिजनेस करते थे उनका भी कुछ पैसा अटक गया होगा। तो अब जब मंगल मार्गी होंगे तो देखते हैं क्या-क्या प्रभाव आएगा आपके जीवन में। सबसे पहले लग्न में बैठे हैं और लग्न में जब मंगल बैठते हैं तो साहस आता है। अब जब वक्र थे तो गुस्सा ज़्यादा आता होगा। देखिए, हर ग्रह के पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं। जब ग्रह अच्छी स्थिति में होता है तो पॉजिटिव पॉइंट ज़्यादा देता है, और जब नेगेटिव स्थिति में होता है तो जो उसके नेगेटिव चीज़ें होती हैं, नेगेटिव कारकत्व होते हैं, वो ज़्यादा देता है। जहाँ मंगल गुस्से के भी कारक हैं, लड़ाई झगड़े के भी कारक हैं, लेकिन अगर अच्छी स्थिति में है तो साहस के कारक है और उसके साथ ही उत्साह के कारक हैं। तो मंगल लग्न में होंगे, साहस बढ़ेगा, उत्साह बढ़ेगा, करे जाएगी, एक विल पावर आएगी, संकल्प शक्ति बहुत अच्छी रहेगी और ये आपको जीवन में आगे लेके जाएगी। वो काम जो करने से पिछले कुछ समय से डर रहे थे, बच रहे थे, वो काम करने की क्षमता रहेगी और अपने जीवन को आगे लेके जाने की क्षमता रहेगी। मंगल बारहवें घर के स्वामी है, लग्न में बैठे हैं। इसका मतलब क्या, जो लोग देश से बाहर जाना चाहते थे अच्छा समय होगा। जो लोग देश के बाहर इमिग्रेट करना चाहते थे, परमानेंट रेजिडेंस आदि अप्लाई करना चाहते थे, अच्छा समय होगा। जो लोग किसी बड़ी एमएनसी में जॉब करने का प्रयास कर रहे थे उनके लिए भी अच्छा समय होगा। जिनके हिडन सोर्सेज ऑफ इनकम होते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। पैसा बढ़ सकता है, स्पेशली वह पैसा जो थोड़ा हिडन सोर्स से आता है। मंगल क्योंकि सप्तम के भी स्वामी है, तो जब लग्न में अब बैठेंगे तो राजयोग भी बनाएंगे। राजयोग तो बनाया हुआ था लेकिन वक्र अवस्था में था। अब मार्गी अवस्था में जब राजयोग का प्रभाव देंगे तो बहुत अच्छा देंगे, शुभता बढ़ेगी जीवन में। जैसा मैंने कहा, विल पावर, संकल्प शक्ति दोनों ही बढ़ती हुई दिख रही है। मंगल की चौथी दृष्टि चौथे घर पर। अब जब हम चौथे भाव की बात करते हैं तो मंगल भी वहाँ के कारक हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी, रियल एस्टेट, कंस्ट्रक्शन, इन सब के कारक हैं वहाँ पे, और वो स्थान भी कहीं ना कहीं चंद्रमा के साथ मंगल को बिलोंग करता है। अब मंगल जब चौथे घर को वक्र अवस्था में देख रहे थे तो हो सकता है प्रॉपर्टी संबंधित कुछ प्रॉब्लम आ रही हो। आपने कोई घर कंस्ट्रक्ट कराना शुरू किया, उसमें प्रॉब्लम आ गई, डिले हो गया, वर्कर्स नहीं मिले, लेबर चले गए, कुछ नुकसान हो गया, काम अटक गया, कोई नोटिस आ गया गवर्नमेंट से या अथॉरिटी से, लोकल अथॉरिटी से कि भाई काम बंद करो, ये सब चल रहा होगा। जब मैंने वीडियो बनाई थी नवंबर में, मैंने बोला था कि इस समय कंस्ट्रक्शन पे थोड़ा सा रोक लगाइएगा क्योंकि प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो लोग कर रहे थे, स्टार्ट करा था इस टाइम पे, उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम आई होगी, लेकिन अब वो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। घर खरीदना है, वाहन खरीदना है, प्रॉपर्टी खरीदनी है, इन्वेस्ट करना है प्रॉपर्टी में, अब उन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छा समय है।
अपना जहाँ पे रहते हैं उस घर में कंस्ट्रक्शन कराना है, या कोई खाली प्रॉपर्टी पड़ी थी उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है, वो उसके लिए भी बहुत अच्छा समय है। कोई प्रॉपर्टी लीज पे देनी है, रेंट पे देनी है, उसके लिए भी बहुत अच्छा समय है। वाहन अगर आपको बहुत अच्छा खरीदना है, एक वाहन होता है जो मनचाहा होता है कि हाँ भाई ये मुझे चाहिए, ये मेरा सपना है, अगर वैसा वैसी आपकी स्थिति है, क्योंकि जो वृषभ लग्न वृषभ राशि के जातक होते हैं, शुक्र पे शुक्र का प्रभाव होता है, तो इनको महंगी चीज़ें पसंद आती हैं, इनको स्टैंडर्ड वाली चीज़ें, इनको ब्रांडेड चीज़ें जो ब्रांड वाली होती है पसंद आती हैं। तो अब जब मंगल का प्रभाव चौथे घर पे रहेगा तो इन सब चीज़ों में भी आपको सकारात्मकता दिखेगी। कोई बहुत अच्छी गाड़ी जो आप खरीदना चाहते थे, वाहन खरीदना चाहते थे, कोई बाइक खरीदना चाहते थे मनचाहा, वो प्राप्त होगा। घर में भी जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सुलझाने में मदद मिलेगी, क्योंकि बारहवें घर के स्वामी है, ये भी कंफर्म कर रही है दृष्टि मंगल की कि आप देश से बाहर जा सकते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा संभावना है। मंगल की सप्तम दृष्टि सप्तम भाव पे ही रहेगी, यानी कि सेवन्थ हाउस पे। अब क्योंकि मंगल लग्न में बैठे हैं और सप्तम भाव मंगल का ही है, क्योंकि वहाँ पे वृश्चिक राशि पड़ती है। मैं कई बार बता चुका हूँ कि अगर कोई ग्रह अपनी राशि को देखता है तो उसको बलि करता है, उस स्थान को बलि करता है। सप्तम भाव शादी का स्थान, तो जिनके शादी के योग नहीं बन रहे थे, ये जो साठ दिन का समय होगा, अचानक से उस संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। शादी के योग भी बनेंगे, चीज़ें अचानक से आगे बढ़ेंगी। और इसके साथ ही जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा समय है ये। बिजनेस में नए पार्टनर्स, नए इन्वेस्टर्स मिल सकते हैं, नए एसोसिएट्स मिल सकते हैं। अगर अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहते हैं, बहुत अच्छा समय है। अगर अपने बिजनेस को देश से बाहर लेके जाना चाहते हैं, बहुत अच्छा समय है। अगर अपनी सोशल इमेज को बेटर करना चाहते हैं, अगर चाहते हैं कि लोग आपके व्यक्तित्व से प्रभावित हों, तो ये वो समय है जब आप प्रयास करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो इन सब चीज़ों के लिए मंगल बहुत अच्छा प्रभाव आपको देते हुए दिख रहे हैं। सप्तम भाव को बहुत स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। मंगल की अष्टम दृष्टि अष्टम स्थान पर, अब ये भी कहीं ना कहीं बिजनेस जो लोग करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि सप्तम स्थान सॉरी अष्टम स्थान सप्तम से दूसरा है, यानी कि बिजनेस का लाभ, बिजनेस का बिजनेस का जो वृद्धि है उसके लिए देखते हैं। तो बिजनेस में आपको लाभ होगा, बिजनेस में आपको आपके लिए धन आएगा, बिजनेस में नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। ये मांगल्य स्थान भी है तो थोड़ी कंपैटिबिलिटी बेटर होगी, थोड़ा अट्रैक्शन बेटर होगा। और जो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी वो भी कहीं ना कहीं थोड़े बहुत कम्युनिकेशन के थ्रू दूर हो जाएगी, क्योंकि अष्टम भाव है और मंगल कहीं ना कहीं ऊर्जा के कारक है। तो अगर थोड़ी सेहत अच्छी नहीं चल रही थी और आप अपनी सेहत पर फोकस भी नहीं कर रहे थे, अगर आप आपको पता था कि हाँ भाई डाइट बदलनी है, एक्सरसाइज करनी है, डॉक्टर्स ने बोला है ये करना है, वो नहीं कर पा रहे थे क्योंकि वो संकल्प शक्ति नहीं आ रही थी, तो अब अपनी सेहत पर आप बहुत फोकस करना शुरू कर देंगे।
क्योंकि मंगल आपके लिए बारहवें घर के स्वामी हैं, जो लोग देश से बाहर से संबंधित काम करते हैं उनको अचानक से बहुत बड़ा धन लाभ हो सकता है। और क्योंकि मंगल अपने आप में प्रॉपर्टी के कारक है, अष्टम भाव एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का है, तो जो लोग का जिसका भी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का कुछ भी इशू चल रहा था वो अब इन साठ दिनों में सॉल्व हो सकता है या चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। तो ये सारे पॉजिटिव प्रभाव मेरे हिसाब से मंगल आपको देंगे। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला, खर्चा थोड़ा बढ़ेगा। मंगल बारहवें घर के स्वामी है तो आपको समझ ही नहीं आएगा कि खर्चा हो क्या रहा है। और यूजुअली ऐसा नहीं होता वृषभ के साथ, क्योंकि वो इनको धन संचय करना अच्छा लगता है, इनको सेविंग्स करना अच्छा लगता है, लेकिन अभी थोड़ा धन जाएगा, थोड़ा पैसा खर्च होगा, और जब पैसा खर्च ज़्यादा होता है स्पेशली वृषभ के लिए मैंने देखा है तो इनको अच्छा नहीं लगता। तो ये एक थोड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन रहेगी। इसके साथ ही कभी-कभी ओवर एक्साइटमेंट बहुत हो जाएगा और वहाँ पे कोई बुरा निर्णय, कोई इम्पल्सिव निर्णय, कोई ऐसा निर्णय ले सकते हैं जो जिस पे ज़्यादा सोच विचार आपने नहीं किया होगा, और ये भी थोड़ा नेगेटिव प्रभाव आपको दे सकता है। मंगल की चौथी दृष्टि चौथे पे कहीं ना कहीं एक्सीडेंट के योग बना रही है, तो अगले साठ दिन थोड़ा सा इस संबंध में ध्यान दीजिएगा। अगर हो सके तो एक छोटा सा रुद्राभिषेक और महामृत्युंजय का पाठ करवा लीजिएगा अपने लिए, अगर ज़्यादा ही वाहन चलाते हैं, ज़्यादा ही ट्रैवल करते हैं। इसके साथ ही थोड़ा घर में जब आप बात करेंगे अपने परिवार के सदस्यों से तो उसमें ईगो झलकेगा और इस चीज़ पर भी बहुत कंट्रोल करना है। मंगल की सप्तम दृष्टि क्योंकि सप्तम पे होगी तो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स तो कम होंगी क्योंकि वक्री चल रहे थे, लेकिन अभी भी देखिए मंगल दोष तो है, तो ऐसा नहीं कि सब कुछ एकदम ठीक हो जाएगा। आपको प्रयास करने पड़ेंगे अपनी मैरिड लाइफ को सुचारू रूप से चलाने के लिए, और अगर इस टाइम पे प्रयास आपने करना बंद कर दिया तो प्रॉब्लम्स होंगी। इसके साथ ही धन से संबंधित अचानक से कोई बहुत बड़ा निर्णय अगर आपने ले लिया, वो भले ही आ, किसी को पैसा देने की बात हो, अचानक से कहीं पे पैसा लगा देने की बात हो, तो वहाँ पे भी नुकसान हो सकता है। तो इन सब चीज़ों का आपने बहुत ध्यान देना है। इसके साथ ही अगर सेहत की बात करूँ तो किडनी के रोग थोड़े तंग कर सकते हैं अगर ऑलरेडी हैं, और हार्मोनल डिसऑर्डर थोड़े बढ़ सकते हैं। उपाय की बात कर लेते हैं। आ, ये उपाय आपको एक मंगलवार करना है। जब भी वीडियो देखे उसके अगले मंगलवार को कर लें। किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर चार घी के दिए अर्पण करें बजरंग बली को। दिए अर्पण करने का मतलब होता है जलाकर दिए बजरंग बली को आपने अर्पण करने हैं, और हर दिए में एक इलायची का दाना डालना है। इसके साथ ही आपको बजरंग बली को एक मीठे पान का भोग लगाना है, और वहाँ बैठकर आपको हनुमान जी के इस मंत्र का ओम हनुमते नमः एक सौ आठ बार जाप करना है और सुंदरकांड का एक बार पाठ करना है। सुंदरकांड का पाठ नहीं कर सकते हैं स्वर के साथ, उच्चारण के साथ, तो वहाँ बैठकर सुनिएगा, मेडिटेट कीजिएगा। इनकेस मंदिर नहीं जा सकते तो घर में हनुमान जी का ध्यान करके ये कीजिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपको सभी से मैं अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए।